हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रिचा और आज हम आपके लेकर आए हैं एक बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी की रेसिपी। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पे हमने आधा किलो सेम ली है। ये सेम इस तरीके की होती है। इसको हम अच्छे से छील लेंगे। तो यहाँ से देखिए हमने इसकी पॉइंट पे जो रेशा है इसे पकड़ खींचा तो ये रेशा निकल आया। इस तरीके से हम दूसरी साइड भी करेंगे। ये निकालना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो ये दांतों में फंसता है और खाने में बहुत इरिटेशन होती है। जब तोड़ेंगे इसको तो अगर थोड़ा बहुत भी रह जाएगा तो वह अच्छे से निकल जाएगा। ये देखिए, तो हम सारी सेम को इस तरीके से छील लेंगे और धो के हमने साइड में रख दिया है। एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और जैसे ही तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे लहसुन, जिसे हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो हमने यहाँ पे पाँच से छः जवे लिए थे लहसुन के और उन्हें बारीक कट किया है। लहसुन को हल्का फ्राई करना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस इतना फ्राई करना है कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। और जैसे ये हो जाएगा हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च और प्याज। हरी मिर्च हमने चार ली थी, इन्हें बारीक कट किया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर तीखा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा ले लें, कम खाते हैं तो कम कर लें। हमने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, इसे लंबे में कट किया है बारीक बारीक। तो ये देखिए इन सबको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें प्याज को हल्का ब्राउन करना है, डार्क ब्राउन नहीं, बिल्कुल लाइट, जिसे आप देख सकते हैं कि अच्छे से ये ब्राउन हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर। तो हमने हल्दी पाउडर डाली है एक चौथाई चम्मच, धनिया पाउडर डाला है दो बड़े चम्मच, थोड़ा सा डालेंगे पानी ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और हमने फ्लेम को यहाँ पे लो पे रखा है ताकि मसाले अच्छे से भुने, जले नहीं। मसाले अच्छे से पानी में ही पकते हैं तो इसलिए पानी ज़रूर डालें। अब हम डाल देंगे इसमें सेम जो हमने धो करके अच्छे से रखी थी, सारा पानी का निचोड़ दिया है और इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुछ इस तरीके से सब वीडियो में देख सकते हैं। हमने थोड़ा थोड़ा डाला है, फिर मिक्स किया है ताकि प्रॉपर पूरी सेम में ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो सब सेम डालने के बाद इसे हम ढक कर पकाएंगे करीबन पंद्रह मिनट के लिए। उससे पहले हम डालेंगे इसमें नमक एक बड़ा चम्मच।
इसको भी मिला के हम ढक कर रख देंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि नमक पहले ही डाल दीजिएगा ताकि सब्ज़ी से अच्छे से पानी से छोड़ दे, हम इसे अच्छे से भून भी सकें। तो ये देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढककर पकाएंगे। अगर आपको बहुत फ्राई सब्ज़ी नहीं खानी है तो जैसे ही पक जाए उसे उतार सकते हैं, पर हम थोड़ा ब्राउन करके खाते हैं। तो हमने यहाँ पे ढकने के बाद जब पक गई है सब्ज़ी तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। इसको हम अच्छे से ब्राउन करके फ्राई भी कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया फ्राई हुई है हमारी सब्ज़ी। इसको हमने अच्छे से भूना है, इसका पानी बिल्कुल ख़त्म कर दिया है, इस हद तक भूना है। अगर आपको थोड़ी लिक्विड ही चाहिए तो आप थोड़ा पानी ऐड करिए और दो मिनट पकाने के बाद इसे सर्व करिए। तो हम कर लेते हैं इसको सर्व। तो हमने यहाँ पे किया इसको सर्व। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my recipe. I hope you enjoy.